नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, आज हम बातचीत करेंगे Shiba Inu का नेक्स्ट मूव के बारे में। तो देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले Shiba Inu को देखने से पहले यहाँ पर हमें बिटकॉइन को देखना पड़ेगा, क्योंकि जितने भी दूसरे कॉइन है, या तो छोटे टोकन है या तो बड़े टोकन, वो बिटकॉइन पर डिपेंडेंट रहते। तो अभी बीटीसी देखो तीन दिन से लो आ रहा है, इसलिए हमें Shiba Inu या तो दूसरे कोई कॉइन में मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। बट देखो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि कितने दिनों में या तो कितने टाइम में या तो कब Shiba Inu में एक आपको जंप देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बीटीसी को समझ लेते हैं। बीटीसी का यहाँ पर सपोर्ट एरिया आप देखना चाहो तो 40,500 डॉलर के अराउंड अराउंड एक मेजर सपोर्ट इसे मिल रहा है बिटकॉइन को। तो आपको देखना है कि बीटीसी इस प्राइस को अभी के लिए होल्ड कर पाता है या तो नीचे की ओर ब्रेकडाउन हो जाता है। तो देखो भाई, नीचे की ओर ब्रेकडाउन होगा तो Shiba Inu में एक डंप आपको देखने को मिलेगा। बट देखो फ्रेंड्स, मुझे नहीं लगता कि अभी के लिए ऐसा कुछ हो सकता है। यहाँ से सीधा सीधा बीटीसी में, यहाँ से मैं मान रहा हूँ कि बीटीसी का बाउंस बैक होगा। अभी देखो वीक एंड है, वीक जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद देखना चाहिए, जैसे यहाँ से बाउंस बैक होगा और इस बार इस रेंज को तोड़ देता है। मतलब कि बीटीसी ने बार बार ट्राई किया है फोर्टी फाइव थाउजेंड वाले एरिया को तोड़ने के लिए। इस बार जब भी बाउंस बैक मिलता है इसको एक बार तोड़ के रिटेस्ट करके अगेन ट्राई करता है, उसके बाद Shiba Inu में एक बहुत बड़ा जंप देखने को मिलेगा। बट वो कितना जंप होगा वो मैं आप, आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर आपको चैनल सब्सक्राइब करना बनता है, साथ ही साथ मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाया जाए तो एक एक छोटा सा टेलीग्राम अकाउंट यहाँ पर हम फ्यूचर कॉल डालते हैं, नया नया बनाया है इसलिए ज़्यादा तो मेंबर ऐड नहीं हुए, बिल्कुल फ्री है। तो आप बिल्कुल फ्री में इसे ज्वाइन कर सकते हो। डेली आपको यहाँ से पाँच जितने कॉल्स मिलेंगे फ्यूचर कॉल बिल्कुल। फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर Shiba Inu को देखो तो Shiba Inu एक ट्रेंड में फिट हो चुका है। यहाँ पर देखो, आप देख सकते हो ट्रेंड, यहाँ पर हमने जो लाइन लगाई आप एक बार ध्यान से देखो, काफ़ी दिनों से Shiba Inu इस दोनों प्राइस के बीच में ट्रेड कर रहा है। ऊपर का जो रेजिस्टेंस यहाँ पर देखा जाए, major resistance Shiba Inu feel कर रहा है zero point four zero three nine three two U S D T. तो यहाँ पर ध्यान से देखो, और सपोर्ट जो इसे मिल रहा है zero point four zero twenty U S dollar के अराउंड अराउंड इसे सपोर्ट मिल रहा है। आप यहाँ पर इस सपोर्ट को देख सकते हो और इस रेजिस्टेंस को देख रहे हो, तो ये रेजिस्टेंस फील कर रहा है। साथ ही साथ अभी आगे एक ट्रेंड लाइन आ रहा है, ये देखो ये ट्रेंड लाइन हमने बनाया है, ये ट्रेंड लाइन भी एक रेजिस्टेंस का काम करता है, तो वो भी यहाँ पर फिल कर रहा है। तो जैसे मैंने बिटकॉइन बताया फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर से ऊपर जाता है, उसके बाद हम मान सकते हैं कि Shiba Inu में भी मूवमेंट आएगा और इस बार इस, इस बार इस ट्रेंड लाइन को तोड़ देता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जो मेजर रेजिस्टेंस है वो एक ट्रेंड लाइन है। इस ट्रेंड लाइन को तोड़ देता है, फिर रिटेस्ट करता है, फिर मैं फाइनली कहूँगा कि इस ट्रेंड लाइन को भी तोड़ देगा, मतलब ये जो रेजिस्टेंस है उसे भी तोड़ देगा, फिर अगेन यहाँ पर रिटेस्ट करेगा और अगेन जब ट्राई करेगा तो Shiba Inu इस रेंज में आपको देखने को मिल सकता है। तो इतने एरिया में, जैसे कि ए एरिया से लेके पहले थोड़ी देर के लिए सपोर्ट एरिया तक आता है, बट इस ट्रेंड लाइन को तोड़ के इस एरिया को भी तोड़ के यहाँ तक ट्रेड कर लेता है। Shiba Inu में इतना बड़ा जंप आपको देखने को मिलता है। तो Shiba Inu कम से कम 200 परसेंट जितना आपको प्रॉफिट देने वाला है 200 परसेंटेज जितना प्रॉफिट आपको देने वाला है। और शॉर्ट में समझा जाए ओनली फॉर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके इस रेजिस्टेंस तक भी जाता है तो भी सीधा सीधा पैंतीस परसेंटेज का आपको प्रॉफिट मिलने वाला है Shiba Inu में। और बहुत जल्द होगा ये सब कुछ, जब भी बिटकॉइन 45 को तोड़ेगा तो Shiba Inu में एक मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम से यही रेंज में फंसा हुआ है प्राइस। जैसे कि ये डाउन ट्रेंड था, यहाँ तक आया, फिर बाहर नहीं निकल पाया था, फिर इस रेंज में फंस गया है। यहाँ पर आप देख रहे हो यही रेंज में अभी भी ट्रेड कर रहा है। तो आपको ध्यान से देखना है Shiba Inu को, जितनी तरफ जिस तरफ भी बाहर निकलेगा बहुत बड़ा जंप या तो बहुत बड़ा डंप। देखो आपको नेगेटिव नहीं सोचना है और मैं आपको बहुत जल्द बता रहा हूँ, अब यहाँ पर डंप मैं नहीं मानता ज़्यादा चांसेस है पंप होने का, क्योंकि ऐसे कभी भी प्राइस फंसता है, कभी भी ऐसे ट्रेंड में प्राइस फंसता है, जिस तरफ भी निकलता है बहुत बड़ी तरीके से जाता है। जैसे कि इस ट्रेंड से बाहर जब भी निकलेगा Shiba Inu में एक उछाल आपको देखने को मिलेगा, या तो उल्टा होता है कोई नेगेटिव न्यूज़ अपडेट आ जाता है तो Shiba Inu में एक बहुत बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी। बट मैं मानता हूँ तब तक के लिए उछाल ही देखने को मिलेगा, क्योंकि मार्केट जितना था और आगे कितना नीचे आएगा, समझ रहे हो। तो Shiba Inu वाले तैयारी कर लो, बहुत जल्द आपको एक जंप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और जो मैं दिखा रहा हूँ वही एरिया में ट्रेड कर सकता है। और मैं कोई भगवान नहीं हूँ, ओनली फॉर एनालिसिस करते हैं और आपको एजुकेशन देने की कोशिश करते हैं, तो आपको ये समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Good bye.